हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अनअकैडमी के लाइव प्लेटफॉर्म पे। तो सभी बच्चे कैसे हैं? बढ़िया, सभी घर में स्वस्थ है। उम्मीद करती हूँ कि मस्त भी होंगे और थोड़ा-थोड़ा पढ़ाई में व्यस्त भी होंगे। तो भैया आपको छोटे से टॉपिक के साथ जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है chemical bonding में, तो उस टॉपिक से कराने जा रहे हैं रूबरू। तो टॉपिक है कि ऐसी कौन सी तीन सुपर ट्रिक है जिससे बॉन्ड एंगल वाले कंपैरिजन वाले क्वेश्चन आप एक ही लेक्चर में कर देंगे ख़ल्लास। तो आज के लेक्चर नंबर सेवन में आपको मैं सिखाने वाली हूं Bond Angles Comparison क्वेश्चन में कैसे सुपर ट्रिक के साथ आप करने वाले हैं महारत हासिल। तो शुरू करें, सभी रेडी? तो ऑल सेट गो। तो बच्चों यहां पर पहले गो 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 गोवा कौन करने से पहले ना आपको अनअकैडमी द्वारा परफेक्ट स्टडी पार्टनर से मिला दूं जो कि आपके neet ug में मदद करेंगे। तो आपके लिए अनअकैडमी लेके आए हैं नए नए बैचेस जैसे medico batch, aiims ranker batch और मास्टर्स बैच, और इन सभी बैचेस में आप अनलिमिटेड एक्सेस पा सकते हैं हमारे अन-, हमारे एजुकेटर की वीडियो पर। और यहाँ पे आपका वीकली टेस्ट होगा, प्रॉपर स्ट्रक्चर कोर्स मिलेगा, आपके हर टेस्ट का एनालिसिस होगा। तो ये सब चीजें आपको यहाँ पढ़ाई जाएगी। और इस प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको छह मंथ, बारह मंथ या चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना है। पर मंथ की कॉस्ट आपकी स्क्रीन पर है, बेटा पढ़ लो। और इसी में आपको अगर चाहते हो कि मैडम हमें कोई डिस्काउंट दिला दो तो नवजोत टेन कूपन कोड का इस्तेमाल कर कर आप दस परसेंट का डिस्काउंट पा सकते हैं। और अगर यही चाहते हैं कि हमें यहाँ पर ना कोई पर्सनल गाइडेंस देने के लिए एक पर्सन दे दो, तो आपके लिए अनअकैडमी ने आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में पर्सनल गाइडर भी असाइन किया है, जिसमें live one to one mentorship आपको दी जाएगी, जिसमें बारह मंथ, अठारह मंथ और चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको दिया जाएगा। और इस सब्सक्रिप्शन में आपको पर्सनल मेंटर दिया जाएगा, प्लस वाली सारे फीचर्स इसमें हैं। और अगर आप चाहते हो कि आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिले तो नवजोत टेन कूपन कोड इस्तेमाल करना है। और अगर ये कूपन कोड इस्तेमाल कर कर आप कोर्स खरीदते हैं तो पर्सनल गाइडर मैं मिलूंगी, जहां पर आपको कदम कदम पर मैं भी गाइड करने वाली हूं पर्सनली। ये मेरी तरफ से फ्री है अगर कोड मेरा इस्तेमाल होता है, है ना, ठीक है। और आप अप टू ट्वेंटी परसेंट save कर सकते हैं। कैसे भैया?
कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेकर, यानी हम सीबीएसई इलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं और neet ug की नाव पे भी सवार हैं या फिर आईआईटी जेईई की नाव में भी सवार हैं, तो सभी का अलग-अलग कॉम्बो पैक आया है जिसमें आप अप टू 20% सेव कर सकते हैं और नवजोत 10 कूपन कोड लगाकर आप 10% सेव तो कर ही पा रहे हैं, है ना। तो इस तरह से आप सेव करने के लिए हो जाइए तैयार। अब बढ़ते हैं अपने लेक्चर की ओर। उम्मीद करती हूं कि आपकी पढ़ाई घर में मस्त चल रही होगी। ये लेक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से नोट्स बनाकर लिखना और कहीं भी लेक्चर के दौरान डाउट आए कमेंट सेक्शन खुले हैं, बेझिझक बेधड़क पूछो, मैं जरूर आपका रिप्लाई करूंगी क्योंकि यही मेरा कर्तव्य है। तो शुरू करते हैं। लाइट्स, कैमरा और ढेर सारे एक्शन के साथ होने वाला है रिएक्शन। और यहां पर आपको बॉन्ड एंगल क्या होता है पहले ये बता दूं। जैसे कि अगर मेरे पास कोई सेंट्रल मेटल एटम है, जो कम हो वो सेंट्रल मेटल एटम है ना, उसके आसपास सराउंडिंग एटम ऐसे बैठे हो, तो इनके बीच में जो एंगल बन रहा है उसे बॉन्ड एंगल कहते हैं। अब इस बॉन्ड एंगल में दो तीन स्पीशीज तुम्हें दे दी जाए और पूछा जाए कि भैया किसका बॉन्ड एंगल ज्यादा किसका कम, तो पहली ट्रिक तुम्हें बताती हूं जो तुमने मुझसे पिछली क्लास में सीखा है, हाइब्रिडाइजेशन निकालना सीखा ना सुपर ट्रिक से, तो बस उस, उस सुपर ट्रिक को यहां इस्तेमाल करना है। तो जिस सीक्वेंस से चल रहे हैं उसी सीक्वेंस से लेक्चर देखो और सीखो। तो भैया सबसे पहली चीज कि जो भी स्पीशीज दे रखी हो ना उसका हाइब्रिडाइजेशन निकाल लो। और हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए मेरे बालकों तुमको स्टीरिक नंबर निकालना सिखाया था, सिखाया था कि नहीं मैडम वो तो हम भूल गए, ऐसे कैसे भूल गए, लो दोबारा सुन लो। हाफ लगाना है, valence electron central metal atom के ऊपर लिखने हैं कितने हैं, है ना। अगर कोई स्पीशीज पे पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज है तो ऐड कर देना, और अगर कोई स्पीशीज पे पॉजिटिव चार्ज है तो उसको सब्ट्रैक्ट कर देना, यानी यहां लगाती हूं नेगेटिव और जितना भी पॉजिटिव चार्ज हो ना उसको सब्ट्रैक्ट कर देना, ठीक है। चलो भैया मैम इतना समझ आ गया। और जितने भी नंबर ऑफ मोनोवैलेंट एटम हो ना उनको क्या करना भैया, उनको यहां पर ऐड कर देना, जितना भी नंबर हो। मोनोवैलेंट मतलब जिसकी वैलेंसी 1 हो, जैसे हाइड्रोजन की वैलेंसी 1, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, फ्लोरीन, ये सभी, ठीक है। अब अगर तुम्हारी Z की वैल्यू 2, 3 या 4 आती है, तुम्हें पता है हाइब्रिडाइजेशन इनकी क्या होती है, क्या होती है मेरे बालकों? अगर 2 आ रही है तो हाइब्रिडाइजेशन sp, थ्री आ रही है तो sp2 और फोर आ रही है तो sp3, जिसमें आपको पता है कि अगर sp है तो वो अपनी ज्योमेट्री लीनियर शो कर रहा है और लीनियर वाले में बॉन्ड एंगल 180 बनता है। चलो भैया हाइब्रिडाइजेशन से बॉन्ड एंगल पता लग रहा है। और मैम sp2 में ट्रायंगुलर प्लेनर होती है 120 होगा, sp3 में मैम टेट्राहेड्रल होती है, एंगल क्या होगा 109 डिग्री 28 मिनट्स, है ना। तो ये एंगल से तुम कोई भी स्पीशीज को कंपेयर कर सकते हो। ये हुई ट्रिक नंबर वन। अब इसी ट्रिक पे क्वेश्चन कर कर समझते हैं कि मैम ये क्वेश्चन फिट होते हैं कि नहीं होते हैं। तो चलो फटाफट से देखो, मेरे पास ये तीन स्पीशीज दे रखी है, मुझसे पूछा है सबसे ज्यादा लार्जेस्ट बॉन्ड एंगल कहां होगा। तो मैंने जेड निकाला, हाफ लगाया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन बेरिलियम पे एटॉमिक नंबर चार होता है, तो पहले शेल में दो, दूसरे में दो, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन दो, है ना। और दो मोनोवैलेंट एटम अटैच है, स्पीशीज पे ना कोई पॉजिटिव चार्ज ना नेगेटिव चार्ज, कहानी ख़ल्लास, फोर बटा टू आ गया टू, है ना। मतलब ये बंदा sp हाइब्रिडाइज है, मतलब यहाँ पे बॉन्ड एंगल बेरिलियम और क्लोरीन के बीच में बनेगा मैडम 180 डिग्री। क्या बात मेरे बालकों, क्लियर हो गया, क्या बात। अब यहाँ पे Z की वैल्यू हाफ आएगी। बोरोन की बात करें तो बोरोन पांच एटॉमिक नंबर लेके बैठा है, पहले शेल में दो, दूसरे में तीन, तो आखिरी शेल में जो इलेक्ट्रॉन है वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिख देंगे, तीन मोनोवैलेंट एटम अटैच है वो लिख देंगे, तो हो जाएगा छह बटा दो आ जाएगा तीन। तो यहां पर स्टीरिक नंबर तीन आया, यानी sp2 हाइब्रिडाइज होगा, यानी बोरोन बीच में, क्लोरीन इर्द गिर्द इर्द गिर्द ऐसे घूम रहा है, तो एंगल बन गया 120 डिग्री। ठीक है, अब तुमको बताते हैं CCl4 से रूबरू। अब Z की वैल्यू मैडम हाफ, कार्बन का एटॉमिक नंबर छह, पहले शेल में दो, दूसरे में चार, तो चार प्लस चार हो जाएगा आठ बटा दो आ जाएगा चार, यानी आएगी sp3 हाइब्रिडाइजेशन। इतनी बात क्लियर मैडम। मतलब यहाँ पे टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, कार्बन बीच में होगा, क्लोरीन इर्द गिर्द होंगे और सब में एंगल जो होगा ना वो 109 डिग्री 28 मिनट्स होगा, बिल्कुल सही। अब तुम यहां देख पा रहे हो कि मैडम जी बॉन्ड एंगल हाइब्रिडाइजेशन से ही निकल आया, पहला ऑप्शन करेक्ट है जिसका बॉन्ड एंगल सबसे लार्जेस्ट है। तो देख रहे हो हम बहुत आसानी से पहली ट्रिक से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए, है ना। अब ये क्वेश्चन तुम करोगे इसी ट्रिक के साथ। चलो देखते हैं बनता है कि नहीं बनता है। तो बनाते हैं बेटा, तुमको पहले क्या करना है, ट्रिक नंबर वन का इस्तेमाल करना है, जो कि ये बोलती है हाफ लगाओ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिखो। कितने हैं मैडम? चार हैं, चार मोनोवैलेंट है, तो आठ बटा दो आ जाएगा मैडम चार, यानी मैडम ये sp3 हाइब्रिडाइज है, यानी मैडम यहां पर ना आप बोल रहे हो कि चारों बॉन्ड पेयर है तो 109 डिग्री 28 मिनट्स बनेगा बॉन्ड एंगल। बिल्कुल सही बालकों, क्या बात। अब यहां देखते हैं Z की वैल्यू हाफ। अब नाइट्रोजन की बात करें, एटॉमिक नंबर सात होता है, पहले शेल में दो होते हैं, दूसरे में पांच होते हैं, पांच प्लस तीन आ जाता है आठ बाय दो आ जाएगा चार। अरे क्या बात, ये क्या बात हुई कि यहां पर तो मैडम जी ये तो भैया हाइब्रिडाइजेशन दोनों की बराबर। चल इसकी देखते हैं भाई फिर, तो यहाँ पे हाफ, यहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम वो जो कम नंबर में है, तो ऑक्सीजन एक है इसलिए सेंट्रल एटम बनेगा। एटॉमिक नंबर आठ होता है, पहले जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो होते हैं छह और दो ऐड है तो आठ बटा दो आ जाएगा चार। अरे बाप रे, ये क्या बात हुई मैम, हाइब्रिडाइजेशन तीनों की सेम है। तो भैया अब बारी आती है ट्रिक नंबर दो की। ट्रिक नंबर दो की कि अगर इफ हाइब्रिडाइजेशन होती है सबकी सेम तो मेरे पास एक टेक्निक है लोन पेयर निकालने की। लोन पेयर निकालने की होती है कि स्टीरिक नंबर में से अगर आप सराउंडिंग एटम माइनस कर दो ना तो लोन पेयर निकल आता है, और जितना ज्यादा लोन पेयर होगा उतना कम बॉन्ड एंगल होगा। ये ट्रिक नोट करो, जितना ज्यादा लोन पेयर होंगे स्पीशीज के पास उतना बॉन्ड एंगल कम। ऐसा क्यों? तो देखो भैया यहां पर आप देख पा रहे होगे कि मेरे पास जो क्वेश्चन था उसमें लोन पेयर निकालना पड़ेगा मुझे, तो भैया ट्रिक नंबर टू लगाते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ लोन पेयर निकाला तो स्टीरिक नंबर मैम चार आए, सराउंडिंग एटम देखो कार्बन के पास जितने भी एटम बैठे हो वो सराउंडिंग एटम है, कितने हैं? चार। अब वो नहीं देखना कि मोनोवैलेंट है डाइवैलेंट है, जितने भी हो सब लिख दो। तो लोन पेयर तो यहाँ जीरो, हमने कंपाउंड ने बनाया भी नहीं। यहाँ देखो लोन पेयर चार स्टीरिक नंबर में से सराउंडिंग एटम तीन माइनस करे मैम एक लोन पेयर, मतलब टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री तो है क्योंकि स्टीरिक नंबर चार आया है, तो एक लोन पेयर यहां लगाया और तीन बॉन्ड पेयर के साथ हाइड्रोजन को अटैच कर दिया। तो मैडम क्या sp3 होने के बावजूद ये बॉन्ड एंगल इतना शो नहीं करेगा? बेटा ये जो लोन पेयर आया है ना तुम्हारा, ये बॉन्ड पेयर से तगड़ी लड़ाई करता है। ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में रिपल्शन होता है, जिसके कारण ये बॉन्ड को नीचे फिक्स करता है, नीचे शिफ्ट करता है। तो ये जो बॉन्ड एंगल बनता है ना, ये थोड़ा सा कम हो जाता है दो डिग्री से, तो 160 डिग्री के करीब आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे बॉन्ड एंगल कम हो गया। अब ऐसी तुम अगर इधर लोन पेयर निकालो तो चार स्टीरिक नंबर में से सराउंडिंग एटम दो माइनस कर दिए तो दो आया। अब ज्योमेट्री तो हमारी sp3 ही है, मतलब ऑक्सीजन के इर्द गिर्द दो लोन पेयर है और दो हाइड्रोजन से बॉन्ड पेयर है, है ना। बॉन्ड पेयर और लोन पेयर निकालना सीखा ना।
बस। अब बेटा यहाँ दो lone pair, lone pair lone pair में भी रिपल्शन होती है और लोन पेयर और बॉन्ड पेयर में भी रिपल्शन होती है। अब ये इसको नीचे खिसकाएँगे तो 109 होना चाहिए था, पर दो लोन पेयर की वजह से बॉन्ड एंगल अब दो डिग्री से और कम हो गया तो हो गया 105। तो ये टेक्निक से पता लगा कि जैसे जैसे लोन पेयर बढ़ रहे हैं बॉन्ड एंगल कम हो रहा है, और जिसमें लोन पेयर सबसे कम है बॉन्ड एंगल उसका सबसे ज्यादा है। इतनी बात पल्ले पड़ी। तो ट्रिक नंबर वन, हाइब्रिडाइजेशन निकालो। अगर सब सेम आ जाए लोन पेयर निकालो, जहाँ लोन पेयर सबसे कम आए वहाँ लार्जेस्ट बॉन्ड एंगल उसे करार कर दो। ठीक है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन मैं तुमको दे रही हूँ होमवर्क में, तो भैया छुट्टी है ना, होमवर्क में क्वेश्चन करो, कमेंट में जवाब बताना कि SO3 और SO2 में से कौन सबसे ज्यादा लार्जेस्ट बॉन्ड एंगल लेकर बैठेगा। ठीक है, अब बेटा बारी आती है कि ट्रिक नंबर थ्री से तुमको रूबरू करा जाए। तो देखो दो स्पीशीज है, Z मैम हाफ लगाया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन मैम पांच, तीन मोनोवैलेंट एटम, तो आठ बटा दो मैडम आ गया हमारा स्टीरिक नंबर कितना, स्टीरिक नंबर मैडम आ गया है चार, यानी मैडम ये होना चाहिए sp3 hybridise tetrahedral geometry. Ma'am यहां देखिए तो फास्फोरस का 15 होता है, तो 285 वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां भी पांच, ग्रुप 15 के एलिमेंट्स है नाइट्रोजन और फास्फोरस, और तीन ऐड कर देंगे मोनोवैलेंट एटम, है ना, तो आठ बटा दो आ गया चार। मैम दोनों की हाइब्रिडाइजेशन सेम है, तो मैम ट्रिक नंबर वन तो यहाँ फेल हो गई। अब मैम ट्रिक नंबर टू लगानी पड़ेगी, लोन पेयर निकालते हैं। लोन पेयर क्या होता है कि स्टीरिक नंबर में से सराउंडिंग एटम तीन माइनस कर दिए, लोन पेयर वन। अब यहां देखते हैं स्टीरिक एटम में से हमें लोन पेयर निकालने के लिए स्टीरिक नंबर में से सराउंडिंग एटम माइनस करे तो लोन पेयर आ गया वन। अब मैम लोन पेयर भी सेम, तो अब क्या करें बेटा, अब तुमको ट्रिक नंबर थ्री बताती हूं, सुपर ट्रिक थ्री। और इस ट्रिक से तुम्हें आगे मैं ड्रैगोज रूल भी अगले लेक्चर में पढ़ाऊंगी और स्पेशल क्लास में इसके और ढेर सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ट्रिक नंबर थ्री क्या बोलती है कि अगर हाइब्रिडाइजेशन और लोन पेयर दोनों सेम आ जाए तो सेंट्रल एटम को देखो, सेंट्रल एटम में जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी, है ना, वो क्या करेगा, वो यहां पर तुम्हें समझा के बताऊंगी क्या करेगा। देखो नाइट्रोजन है, लोन पेयर है, हाइड्रोजन लगा पड़ा है, हाइड्रोजन लगा पड़ा है, हाइड्रोजन लगा पड़ा है, फॉस्फोरस है, लोन पेयर है, हाइड्रोजन लगा पड़ा है, हाइड्रोजन लगा पड़ा है, हाइड्रोजन लगा पड़ा है। अब तुम्हें पता है हमारे केमिस्ट्री के तीन शातिर चोर, भैया धूम तीन के हीरो, तो धूम थ्री का आमिर खान सबसे शातिर, फिर धूम टू का ऋतिक रोशन और धूम थ्री का हमारा जॉन अब्राहम। तो ये तीन शातिर चोर इलेक्ट्रॉन के सबसे बड़े चोर है, इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचते हैं। तो सबसे ज्यादा फास्फोरस से नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये क्या करेगा, शरीर से एलिमेंट हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, तो इसके इलेक्ट्रॉन बिल्कुल अपने पास ले आता है। अब इसके इलेक्ट्रॉन इतने पास ले आया तो ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में ना रिपल्शन होने लगती है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में रिपल्शन होने लगती है, और रिपल्शन होने के कारण बॉन्ड एंगल बढ़ जाता है, तो इसका बॉन्ड एंगल ज्यादा हो जाएगा। तो जिसके सेंट्रल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी उसका बॉन्ड एंगल ज्यादा होगा, यानी इसका बॉन्ड एंगल ज्यादा है। अब तुम बोलोगे मैम इसकी कम है क्या? बेटा डाउन द ग्रुप जाने पर ना, ग्रुप 15 का एलिमेंट है ये, डाउन द ग्रुप जाने पर मेरे पास इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी थोड़ी कम हो जाती है, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ तो करेगा पर नाइट्रोजन जितना नहीं करेगा, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन भी होगी पर कम होगी, और कम होगी तो बॉन्ड एंगल बढ़ेगा पर इतना नहीं बढ़ेगा, तो यहाँ पे भी बढ़ेगा पर इसके कंपैरिजन में कम बढ़ेगा, तो इसलिए NH3 ज्यादा शो करता है बॉन्ड एंगल और PH3 कम करता है। तो भैया तीसरी ट्रिक थी कि हाइब्रिडाइजेशन भी सेम आ जाए और लोन पेयर भी सेम आ जाए, तो सेंट्रल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखो, यहाँ तुमको मैं ड्रैगो रूल्स में ग्रुप 15, 16, 14 और ये सारे ग्रुप्स जो कि एनसीईआरटी में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है ना, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इस रूल से इस क्वेश्चन को सॉल्व कराऊँगी और एक एक एक्सप्लेनेशन बताऊँगी कि कैसे लिखना है। तो अभी बस इतना समझो कि हाइब्रिडाइजेशन और लोन पेयर सेम आ जाए तो सेंट्रल मेटल की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखनी है, जिसमें ज्यादा होगी वो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन करेगा और बॉन्ड एंगल बढ़ जाएगा। तो ट्रिक नंबर 3 भी क्लियर। तो इन तीन ट्रिक से तुमने तीन क्वेश्चन सॉल्व करे हैं। अब एक क्वेश्चन तुम्हें मिला है होमवर्क में, बाकी क्वेश्चन हम करेंगे स्पेशल क्लास में। तो ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं तुम्हारा नुकसान बिल्कुल नहीं चाहती, तो इस टॉपिक को रिवाइज करके रखना। कोई भी डाउट हो कमेंट के द्वार खुले हैं, जल्दी से कमेंट कर दो, मैं हमेशा एक्टिव रहूँगी। क्लास 5 बजे ही होनी है और 5 बजे से जितने भी बजे हो इसको टॉपिक को पक्के से कर लेना, ठीक है। चलो बेटा, तो ऑल द वेरी बेस्ट। आपको सेशन अच्छा लगा हो, डाउट क्लियर हुए हो, क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका आ गया हो, तो तैयार हो जाओ और क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए स्पेशल क्लास में। तो सेशन को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड से शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो bye bye, take care, all the very best.